दोस्तों Facebook पे एक problem देखाऊगा आपने Monodation Limited बहुत सारे भायों को ये problem आता है तो आज इसी के बारे हम जानने वाले हैं आखिर ये problem आती क्यों है और इसको सही कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको पता दू ये problem आती है copyright के वैसे अगर page पे हम कोई video दाल रहे हैं या profile पे दाल रहे हैं अगर कोई copyright देता है तो इस तरह की problem देखने को मिलती है तो इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं आखिर इस problem का solution क्या है इसको हम खतम कैसे करेंगे 2 second का काम है 2 second में इस problem को आप solve कर सकते हैं जी हां दोस्तो 2 second में तो चलिए video को शुरू करते हैं सबसे पहले चलते है mobile की screen पे वहाँ सारी चीज़ आपको दिखाता हूँ और समझाता हूँ तो finally मैं आ चुका हूँ mobile की screen पे यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास एक professional dashboard खुला हुआ हुआ कोई problem नहीं की को सब कुछ green है यहाँ पे भी कहे रहा है no monodization violation मतलब कोई भी violation आपके page पे profile पे नहीं है तो आखिर यह problem आती क्यों है तो यह जो problem है यह सिर्फ copyright के वैसे यह problem आता है अगर आप page पे किसी वीडियो दाल रहे हैं और page पे किसी copyright आ गई तो इस तरी की problem आपको देखने मिल सकती है अब SMS all कैसे करेंगे page वाली वीडियो ठीक है तो page पे अगर आपके problem है already मने एक वीडियो बना रखी है थमने लिहाँ पे दे रहा हूं आप देख भी सकते हैं बिडियो भी दे दूँगा वो भी देख सकते हैं लेकिन फिर भी मैं बताता चलूँ आपको अगर आपके page पे problem है तो आप meta business suite में जाएंगे जिस भी page पे problem है उस page को open कर लेंगे उसके बाद आपको content open करना है content जब आप open करेंगे तो आपको सारी वीडियो की list आपको check करनी है जिस भी वीडियो का dollar आपको rate नजर आए तो समझ लेना इस वीडियो पे copyright है आप उस वीडियो को delete कर देते हैं तो ये खुदबाखुद problem solve हो जाएगी अगर तुरंद नहीं जाता है तो कुछ ही time में ये खुदबाखुद गायब हो जाएगा अब बात कर लेते हैं profile की अगर आपके profile पे problem है तो profile तो आपको पता है meta business world में आप open नहीं कर सकते हैं तो आपको कैसे पता चलेगा कि मेरी वीडियो पे copyright है या नहीं है तो ऐसे मैं आपको क्या करना है आपको अपना facebook जो है chrome browser में login करना है जैसी कि मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ यहाँ से minimize कर देंगे इसको chrome browser में जाएंगे already मैंने facebook को login कर रखा है आप भी इस तरह से login कर लेंगे सबसे पहले आप three dot पे click करेंगे और आप यहाँ check करेंगे desktop site आपका on है या नहीं अगर on नहीं है तो इसको on कर देंगे जैसे यह tick यहाँ पे लगा हुआ है तो tick लगा होना चाहिए ठीक है और उसके बाद धीरे धीरे हम सारी वीडियो पे ऐसे check करेंगे किस वीडियो पे हमें problem आई है किस वीडियो पे हमें copyright आई है सारी वीडियो आप check करेंगे जिस भी वीडियो पे आपको copyright नजर आए ठीक है उस वीडियो को हम तुरन के तुरन डिलीट कर देंगे अब जैसे ही आप डिलीट करते हैं delete करने के कुछ ही देर बाद जो ही ये खुद बाखुद गायब हो जाने वाला है अगर profile पे by chance गायब नहीं हो रहा जैसे कि इनके अब हम बात कलने ते हैं इस profile के ठीक है इस profile पे ये जो problem आई है ये 4 दिन पहले आई है जो इस profile के honor है उनका कहना है चार दिन पहले ये problem आई है ठीक है तो हम क्या करेंगे चार दिन पहले जितने भी पोश्ट हुई है जितनी भी वीडियो पोश्ट हुई है उन वीडियो को ही चेक करना है हमने क्योंकि उससे पहले तो कोई problem नहीं थी ठीक है अगर आपको कहीं भी नजर आये कॉपी राइट उस पर चाहे मिलियन में ब्यूज हो चाहे हजारों में चाहे लाखों में अगर इस तरह की प्राब्लम आपको नजर आ रही जिस पर कॉपी राइट लिखा हुआ है वो वीडियो आप तुरंट के तुरंट टिलीट कर देंगे अगर आप डिलीट करेंगे तो आपकी प्राब्लम सॉल्ट नहीं होगी और डिलीट कर देतें तो कुछी देर में आपकी ये प्राब्लम खुद्बा खुद सॉल्ट हो जायेगी तो उमिद करता हूँ आपको समझ आ गई हो तो आप भी इसी तरह से जो हैं अपनी प्राब् बटन जरूर दबा दें, मिलता हूँ जल्दी आपसे किसी और वीडियो के साथ, तब तक लिए जैहिन दोस्तों.